कि चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किये हुए कुछ हम बातों पर डिस्कस्शन कर लेते हैं डीलर क्या कहते हैं नहीं कहते हैं वो सारी बाते बस एक मिन अनट दीजा जाएक। गहीं कि वीडियोज पर डीजा क्या टीया में वीडियोज दाले सीजा कि अब स्क्रेस्ट कर लेते हैं अगया सारी बातों अनट जी समया फ़ेएक। यो यो इन पो और रहना मीव यो अ जहुत है घुछ टारण है अ अ यो कर दिया चाँ आपका झापका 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 झाना प्तों अ नह झापका झा हम काझ आ यो अ चापका झापका झाल कि नेट प्रॉब्लम सर वीडियो पॉज वह मैं कहीं और सुच कर रहा था मैं नाव क्लियर है फटाफट चेक कर लीजिए है क्लियर रहे है कि अ क्लियर है बताईए है गुड़ एवनिंग नाव क्लियर चलिए सर्थ कि एक एक इंपोर्टन कोश्चन कहूंगा और एक कॉनसप्ट है वह देखेंगे इसमें माण लेते हैं मान लेते हैं कि हमारा कॉंट्रेक्ट ना काफी सालों तक चलने वाला वैसे भी मानना कि आपको पता ही ए कि कॉंट्रेक्ट ऐसा होता है कि जो एक बार में खतम नहीं होता जो एक बार में खतम नहीं होता है ना कॉंट्रेक्ट ऐसा है जो कि एक बार में खतम नहीं होता है तो अब जो यहाँ पे एक परसन बैठा हुआ है यह है ठेकेदार यानि कॉंट्रेक्टर और एक और पर्सन है सर ये कौन है सर ये है कॉंट्रेक्टी यानि ये है मकान बनवाने वाला यानि जिसको अपना घर बनवाना है और ये मकान बनाने वाला ठीक है ये क्लियर है आज की डेट पे इन्होंने एक साइन किया और बोला हम आपका मकान बना के देंगे और आपका मकान तयार करके देंगे हम तीन साल में ऐसा डील हुआ तो जब डील हुआ तो डील के साथ साथ यहां पर बहुत सारी बाते भी लिखी होंगी और सबसे मज़े की बात मैं बताऊं तो यहां पर एक बात भी लिखा होगा कि आपका मकान बना के देंगे और उससे हम आपसे contact price लेंगे मान लेते हैं कि 50 लाख रुपे का deal done हो गया 50 लाख रुपे का क्या हो गया deal done हो गया पहले साल तो काम done चला दूसरे साल second year जैसे ही आया second year के अंदर मान लेते हैं कि बहुत सारी चीज़े बदल गई labor का price बढ़ गया material, cement वगएरा एकदम से hike हो गया तो यह होना obvious है कि आपको थोड़ी पताए कि कब labor कितना लेगा कई बार मैंने देखा है labor 50 रुपे भी लेता था एक दिन के आज labor 500 रुपे भी ले रहा एक दिन के तो बढ़ सकता है तो हुआ यह contract price तो हमने आज के हिसाब से तै किया है लेकिन जैसे ही हम आगे गए तो हुआ कि आचानक से हमारा labor का price उन्क्रीज हो गया material का हो गया और भी बहुत सारे scenario ही change हो गया पूरा तो ऐसे situation में इसको क्या होने लग गया है नुकसान और आगे चलके और बढ़ेगा तो ऐसे situation में इसको नुकसान होगा इसके पास दो option है या तो contract loss में complete करे या बीच में से छोड़के भाग जाए यही होता है normally और जब loss दिख जाता है ना कि loss होगा तो भाग जाते हैं वो ठेकेदार contract पे छोड़के लेकिन बड़े बड़े deal में ऐसा नहीं कर सकते है क्योंकि reputation market की बात है अगर एक जगा छोड़के जाएगा तो दूसरा contract भी तो ठेकेदार क्या करते है इस जो paper है ना इस paper में ही लिख देते हैं कि sir सब कुछ ठीक है और ये जो 50 लाग का deal है ये deal तब के लिए है कि हमारा labor और material फ्यूचर में नहीं बढ़ेगा तब ये रहेगा अगर in case बढ़ गया हमारा labor और in case material तो हमारा contract price भी उसी के हिसाफ से fluctuate हो जाएगा लेकिन मालिक भी कहेगा यार तू कैसी बात कर रहा है अगले बार तो बोलेगा 10 रुपे सिमेंट बढ़ गया 50 रुपे labor का बढ़ गया तो कि मैं 50 रुपे जोड के और दूंगा क्या तु लेकिन एकदम से 60-70% का fluctuation आ गया तो मैं तो बरबाद हो जाओं तो बोला 15% तक अगर fluctuation रहा ना तो कोई बात नहीं है यानि 100 रुपे का समान अगर 115 हो जाता है तो बोलता है आप मालिक टेंशन ना लो हमें उसके लिए मैं adjustable हूं लेकिन अगर यह मानलो 120 हो जाता है तो fluctuation कितने % हो गया 20% तो मैं बढ़े हुए contract price का मैंने 15 सोचा तो बढ़ा कितना 5 रुपे बढ़ा कितना इस 5 रुपे का कुछ percentage मैं आपसे भी लूआ नहीं तो मैं तो बरबात हो जाओं तो जब deal हो रहा था तो उसने ये बाते इसके बीच में रख दी जब ये बाते रख दिय का मान जाएगा अब हमारे अगले वाले जो concept में होने वाला ने बड़ी सीधी से बात आपको clear हो रहा हो कि क्या करने वाले हमारे अगले वाले concept में यही होगा जब deal होगा ने जो contact price वो contact price नहीं रहेगा वो बढ़ जाएगा तो जब हम मालिक से ये बोलेंगा भीया 5 रुप कि था वो था ही था और बढ़े हुए price का भी तो मैं कुछ percentage उससे ले रहा हूं तो जितना बढ़े हुए percentage ले रहा हूं तो वह भी कहीं न कहीं मेरा क्या हो जाएगा sale तो उसे भी कहां लिखेंगे हम buy side में के exclamation clause लिख दो यह increment in the material and liver लिख दो समझ में आ रही बात आपको एक सवाल देखेंगे पूरा scenario clear हो जाएगा सर क्या कहता है एक ही सवाल करने वाले इसी में थोड़ा बहुत देखते हैं क्या कहता है नहीं कहता है पहले तो हम कर लेते हैं सर contract account सीधी सीधी बात है कई बार पता है सवाल जब मुस्किल होता है ने तो हम पहले अगर मुस्किल हो पाओ के सर यह करने वाले हैं इस टाइप का नहीं सरिफ एक ही सवाल इकलौता है यहां पर देखेंगे कई बार बहुत सारे बुक्स के अंदर मैंने सर्च करने की कोसिस करा कि इस टाइप का कोई सवाल मिल जाए मैं बच्चों को दो तो हर जगा पे मुझे एक ही देखा पिपर में भी यही सवाल आया हुआ है एक ही बार आया हुआ है तो उससे हिसाब से यह बना लिया मैंने कॉंट्रेक्ट अकाउंट ठीक है चलिए सर सर फिर से समझा दो अभी समझेंगा अभी सवाल किया कहा है अभी सवाल किया ही नहीं है समझेंगा तो सवाल ही नहीं है अभी गुलशन कुमार सर आपने कॉस्चिट के अरे कॉस्चिट के अभी कॉस्चन रुख जाईए पहले इसको देख लेते हैं फिर कॉस्ट पर जाएंगा ठीक है कॉस्ट पर रुख जाएगे तो सर बड़ी सीधी से बात है material पर्चेस यहां जाएगा तू material अगर एक लाग मटीरियल के बाद किया है वेज़स पेड टू वेज़स पेड कितने हैं पर्टी फाइव और वेज़स में साइध आउट्सेंडिंग विए गई जहां तक मैंने कराया है है ना आउट्सेंडिंग इसलिए मैं इसे अंदर बच्छों का क्या रहा है कौन सा क्लॉस एक्सलिनिश अभी बता देंगे बता चिंता मत करो यह लो अधिक है अभी सवाल में लिखा हुआ है सब बताएंगे चिंता मत करिये पहले मुझे को पूरे मन से कराने दो फिर मैं आपकी मन की बाद जानूंगा इसको अंदर रखा है इसके बाद जर्नल एक्स्पेंस टू जर्नल एक्स्पेंस जर्नल एक्स्पेंस सर कितने हैं दस हजाद इसके बाद in plant plant इधर ही आ जाता है क्योंकि हम closing balance लेते हैं सर P प्लांट कितने हैं? पंचाथ हंजार. इसके बाद? वेजuma. वेजार क्या है? मचल Sag in तो तो बाई साइड हाँआगा? बाई क्लोजिंग. क्लोजिंग में आजाजागा मचल हमचल Siz बाई क्लोजिंगButer secretary कितने रुपे? प्चिस हजार. इसके बाद? प्रिफ्टी थाउसे वक्साटिफाइड बाई डब्लू आई पी और इसके अंदर आएगा वक्साटिफाइड वक्साटिफाइड कितना दो लाग नौट साटिफाइड कितना है तो देखो सब नॉर्मल चल रहा है ऐसा कुछ है नहीं कैसे सीव कभी रूल होता ही नहीं यहां प्लांट तो डेप्रिशेशन कितना लगा प्लांट फे 5000 था 50 का तो हमारा प्लांट कितने का बच गया प्लांट बच गया 45 तो सब सिंपल चल रहा है ठीक है यहां तक कोई दिक्कत किसी को अब में जो मुद्दे की बात है मैं वो पढ़ देता हूं क्याता है अब अब कॉं कांट्रेक्ट के अंदर कुछ बातें और कुछ शर्ते थी एक्सक्लेनेशन क्लॉज का मतलब शर्तें कुछ शर्तें थी यहां पर ठीक है ना कुछ शर्तें और शर्तें क्या थी यहां पर कहता है इन दा इवेंट ऑफ प्राइज ऑफ मटीरियल का प्राइज है एंड रेट wages और जो wages का rate है by more than 5% अगर ये बढ़ गया 5% से ज्यादा 5% से ज्यादा यानि 100 और 5 तक तो चलेगा अगर ये 106 हो गया तो problem है कहता है भईया हमारा contract price भी बढ़ जाएगा 25% और 25% कितना समझेगा अगर 105 होता तो कोई problem नहीं है लेकिन जैसे ही 100 से ये 110 हो गया तो बताइए कितने परसेंट बढ़ गया 10% बढ़ गया तो 5% तक तो हटाई दीजिए बोला 5% का तो कोई है ये नहीं कुछ 5 लेना चाहरा है मैंने एक example लेके समझाया है बोला ये तो है clause ये तो है कानून जो कि मैंने लिख दिया अब actual में हुआ क्या वो नीचे बता रहा है 5% के बाद वाले बढ़े हुए अमांट का कहता है it was found अब मिला हमें क्या since the date of signing agreement जिस दिन agreement किया price of material and wages increase by 25% अब भाया जिस दिन हमने करा उस दिन पाया गया कि भाया हमारा 25% से wages और material बढ़ गया it was found इसका मतलब सथ ये दोनों price बढ़े हुए है पहले से इसके अंदर और नहीं बढ़ाना क्योंकि जो यहाँ पर price given है already बढ़े हुए है तो क्या कहता है it was found the value of work certified does not take into account this effect कहता है इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है बड़ी सीधी सी बात बोली कि इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है prepare the contract account working not clearly तो sir इसके अंदर अगर effect लेंगे तो इधर buy side में और increase हो जाएगा ना हमारा sale ठीक है तो हम मुद्दे की बात चलिए समझते हैं मुद्दे की बात क्या है आपको थोड़ा थोड़ा idea लग गया होगा तो सबसे पहले हम ये check कर लेते हैं बड़ी सीधी सी बात है कि material कितना बढ़िया तो अगर मैं material की बात करता हूं तो बोला material बढ़िया है 25% मैं निकालता हूं material है तो सर मटीरियल जो यूज हुआ है वह एक लाग का था material कितना था एक लाग उसमें से यूज कितना हुआ 25 माइनची होगी होगे सर तो यूज कितना हुआ अल्टिमेटली 75,000 का तो जितना यूज होगा उसी का तो बढ़ाएंगे हम जितना यूज होगा एक सेकंड जितना यूज होगा उसी का तो बढ़ाएंगे हलो तो मुद्दे की बात क्या है मुद्दे की बात यह है के सर मेरे को कहीं न कहीं लग रहा है तो आ रहा है ना सभी को विज्वल है के नहीं है मुझे लग रहा है कहीं ब्लर ब्लर टाइप का आज क्यों दिख रहा है या मेरा मोनिटर खराब हो गया कि मिट्टी उट्टी तो नहीं जम गई यहां पर बच्चे कह रहें ब्लर है एक सेकंड रुकिया चेक करते हैं शाहिद I think now clear हाँ अब बिल्कुल साफ देख रहा है मुझे लग रहा था मेरी रौस नहीं उसने तनी चली है अब बताईए फटापट ठीक है नहीं ठीक अब clear है ठीक है चलिए ठीक है तो चलिए तो मैं क्या बता रहा था देखो material जितना इस्तमाल करोगे उसी का तो बढ़ा हुआ contact price का दोगे आप अपने सामने बहुत सारे stock लिया और बोलो के भई हम इतना stock लाए थे यूज हुआ नहीं तो इसका भी देदा तो नहीं देगा तो 75,000 रुपए का material इसमें यूज हुआ है पहले यह जवाब देजिए हाँ या ना कितने का यूज हुआ है पिछे और यह 75,000 भी वो है जिसके अंदर price बढ़ के included है मतलब मैं सीरी सी बात कहूं तो यह 75,000 का सर कितना परसेंट बढ़ा हुआ है सर इसका बढ़ा हुआ है यह 25 परसेंट बढ़ा हुआ है कितना बढ़ा हुआ है सर यह 25 परसेंट कुस्टर में कहता है कि increase by 25 तो यह है हमारा 125 25 परसेंट के बराबर और हम पहले 100 परसेंट के बराबर निकालने के भीया material था कितना actual हमारे contact के हिसाब से कितना था और होना कितना चाहिए था यह निकाल लेते हैं तो सर जवाब आया यहां पर सर आपका न 60,000 रुपए का अगर increment नहीं लगता तो होना चाहिए increment की वज़ मैंने क्या कहा कि material हमारा जो दे रखा है यूज वो है 75 जो बढ़ा हुआ प्राइस था और यह वाला material जो नहीं बढ़ता तो इतने का होता यानि ultimately 15,000 रुपए हमारा price बढ़ चुका है 15,000 का price क्या हो चुका है बढ़ चुका है समझ में आरे यह बात आपको सवाल क्या कहता है यहां तक हर किसी को clear है सवाल कहता है कि यह 5% तक बढ़ जाए चोटी मोटी बात है उसके ऊपर बढ़ जाए ना तो उसका मैं 25% ले लूँगा तो अगर मैं यहां पर लेके चलूँ ध्यान देना अगर मैं 60,000 रुपए का 5% निकालू तो 60,000 रुपए का 5% कितना होता है तीन हजार यानि तीन हजार रुपए तक जायज है उसका कोई पैसा नहीं लिया जाएगा आपका जो इनक्रीज हुआ है ना प्राइस इनक्रीज जो हुआ है वो टोटल 15,000 हुआ है जिसमें से तीन हजार रुपए का तो आपको टेंशन ही नहीं है तो एक्चुल आपसे वसूल लूगा इसका 25% वसूल लूगा जो कि तीन हजार है तो मैं बाई साइड में लिखूंगा कि EXclINATION clause की वज़े से या INCREASE हो रहा है हमारा material के case में कितना increase हो गया 3000 ऐसे ही मैं labor पे check कर लूँगा पहले देखिए समझ में आया तो फिर मैं अगले पे जाओंगा 15,000 ये ना 15,000 कैसे आया actual देखो 75 और ये 15,000 मैं कहां से लिखूं कहां से दिखाऊं कहां से दिखाऊं ये increment देखो मैं यहां लिख रहा हूँ 75 के लगा और 60 का थाउना चाहिए था तो 15 बढ़ गया ठीक है बताए किसी को दिक्कत है तो देखो रोक देना यहां पर नहीं तो फिर आगे बढ़ जाऊंगो तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा सर प्लीज रिपीट 25,000 क्यों किया एक बार और रिपीट ठीक है मैं एक बार फिर मिटा के इसे करना चाहूंगा पहले सभी बच्चे मुझे ये बता दे कि सर हमें ना इनका डील और कॉंट्रेक्ट समझ में आ गया है डील और कॉंट्रेक्ट का मतलब सर हमें ये पता चल गया है कि ये कहना क्या चाहरा है सवाल में अगर आपको ये बाते पता चल गया है इसको मैं थोड़े छोटा कर देता हूँ क्योंकि अब सवाल तो दिखाने कर समय नहीं है solution करना है एक बार और ठीक है मैं डील लिखता हूँ हमारी डील हुई कि अगर मटीरियल और लेबर दोनों अगर बढ़ जाता है हमारा पांच परसेंट तो कॉंटेक्ट पे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन बट अगर मटीरियल और लेबर दोनों बढ़ जाता है हमारा पांच परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ जाता है ठीक है ना पांच परसेंट से ज़्यादा बढ़ जाता है इंक्रीज पांच परसेंट से ज़्यादा हो जाए तो जितना 5% से ज़्यादा बढ़ा, उसका 25% हम recover कर लेंगे, समझ मैं यही बात बोली है, अब चेक करते हैं material की बात करते हैं, तो सर हमारा material use कितना हुआ, सर, material जो लगा, सवाल में तो 1,00,00 है, लेकिन closing stock भी तो है न, तो minus 25,000 रुपे कर दिया, सर, कहां है minus 25,000 यह रहा, इसका मतलब सर, हमारा total जो material use हुआ, वो only 75,000 हुआ, कहता है, it was found, found का मतलब भया, पहले ही सारा कारनमा हो चुका है, पहले ही पाया जा चुका है, तो इसका मत मतलब यह बढ़ के है, तो हमें अगर पता चल जाए के पहले कितना था, तो हम percentage एक बार कर पाएंगे, तो सर, अगर यह बढ़ के है, तो हमारा before, before increment, कितना होगा, तो 75,000 में कितना जूड चुका है, 25% बढ़ गया, तो इसका मतलब 125 और 100, तो यानि हमारा बिना बढ़े कि 60,000, यहां तक समझ मैं है, यानि पहले 60 का था, अब हो चुका है, 75 जो कि हमने already दिखा दिया है, अब हम बात करते हैं, total कितना increase हुआ, total increase कितना हुआ, sir, total increase हुआ हमारा, देखा जाए, तो 75,000 का था, और हो चुका है, अब 60 का, तो यानि हमारा 15,000 का increase हो चुका है, अब मेर बात सुनना, अब मैं क्या कह रहा हूँ, कि मैं कितने percent ऐसे हैं, जिसके लिए मैं आपसे कोई charge नहीं करूँगा, तो अब 5% किसका, बिना बढ़े वे price का, तो अगर मैं 5% यहां calculate कर लूँ, एक दिमाग में idea ले रहा हूँ, कि sir, 5% का charge नहीं करूँगा, तो इसका मतलब, sir अगर 60,000 का समान था, और अगर यह 5% तक बढ़ जाता, तो जिसका मतलब 3,000, तो मैं उससे मांगता ही नहीं, लेकिन बढ़ कितना गया है, तो sir, अब मैं यहां पर minus कर देता हूँ, 5% का जो उन्होंने relaxation दे रखा है, इसका मतलब, sir, 3,000 रुपे, यानि sir, अब भी 12,000 बढ देता हूँ, देखो, हमारा कितना था, 75,000 का कितना था, 100 divided by, 125, यह आगया cost, और 25% बढ़ा है, तो हमें 25% बढ़ गया है, 5% का relaxation है, तो मैं तुम से कितना recover कर लूँगा, 20 by 100, तो that is, आप calculate करो, यही आए का अपका, चेक करें, नहीं, 12,000 रहेगा, कितना बढ़ा है, यह 12,000 रहेगा, तो direct आगया यह, बढ़ा हुआ, जो कि मैंने 3 माइनिस किया हैं था, ठीक है, अब इसको और formula को sort कर देते हैं, देखो, sort करने को मैं इतना sort कर दूँँगा, फिर आप confused ना हो जाओ, बोला गया, यह हमारा है क्या, और इसका मैं ले लूँगा, पच्चिस परसेंट आप से, कहीं आप बीस और पच्चिस में उलज के, जादा ना उलज जाओ, इसलिए मैंने detail में भी कर दिया, बहिए जिसको जैसे समझ में आता है न, मैं तो कहता हूँ कि आप वैसे कर लो, ऐसा कोई marks आपको extra नह करता है, यह हमारा price, इसको solve करने का मतलब है, इस part को solve करने का मतलब है, मेरा पुराना price आ गया यह, पुराना, यानि old price आ चुका है, और इसके उपर extra कितना बढ़ चुका है, extra कितना बढ़ चुका है, 5% के बाद extra कितना बढ़ चुका है, इसका मतलब बढ़े हुए का, तक में पहुंच गया है। ठीक है। आप ऐसे समझिये, चाहे आप ऐसे समझिये, टोटल आपकी मर्जी है। यह मैंने तोड़-तोड़ के बता दिया, कुछ बच्चे बोलेंगे। क्योंकि बच्चे किताब में भी compare करते ना, और किताब में compare करके और उस समझ के मेरी जान में पिर आफ़त आ जाती है क्योंकि किताब में क्या कर रखा है 75 पालग निकाँ रखा है 60 पालग निकाल रखा है फिर माइनेस प्लस-ुलस करके कर रखा है तो बच्चा परिशान रहता है उसके दर पहले बताई है तो यह समझ में आ गया है clear है बच्चे कह रहे हैं सर यह वाला method इस जिसको जो समझ में आता है वो समझ लेजिए ऐसा नहीं है कि आप इस वाले method से करेंगे तो ज़्यादा नंबर मिलेगा exam में और उस वाले से करेंगे तो shortcut से कम examiner को मतलब ही नहीं है examiner तो बोलता है बस contract account बनाईगे सर बीस परसेंट 15,000 का देखो एक बच्चे ने बोल दिया बीस परसेंट बिल्कुल ठीक रहेगा done तो अभी तो हम material से निफ्टे हैं अब किस से निपटना है wages वेजिस भी तो बढ़ा है ना wages कितना बढ़ चुका है पचास जा चलो wages का इधर करते है wages का इधर करते है सर वेजिस जो यूज हुआ है 45 हुआ था और 5000 तो अभी देने भी बाकि है तो टोटल वेजिस यूज हुआ 50,000 जोटी बढ़ चुका है कितना बढ़ चुका है सर वेजिस आपका 25 बढ़ चुका है तो इसका मतलब सर ये भी 100 divided by 125 25 that is आपका कितना आ गया 40,000 यानि हमारा वेजिस 40 होना ची और ये increment कितना लग गया increase कितना लग गया तो 50,000 का बढ़ा के था और बिना बढ़ाए अगर नहीं बढ़ता तो हमारा होता 40 तो increment लग गया 10 law कहता है यानि rule कहता है कि भाई या 5% तक तो bearable है तो 5% किसका असर 40,000 रुपे का 5% that is आपका आ गया कितना 2,000 नहीं हाँ 2,000 दो हजार आ गया ठीक है एक्स्ट्रा कितना हो गया इतना increase हुआ actual में जिसमें से 2,000 के लिए हो बोल रहा चलो छूट है तुमारा तो net में कितना increase हो नेट इंक्रीज होगे 8,000 अब बोलता भी या इस आठ का तो तुम्हें सारा नहीं देना इसका कितना recover करेंगे तो recover करेंगे सिर्फ 25% that is कितना आ जाएगा हमारा 8,000 का 25% that is 2,000 एक बच्चे ने जो सवाल का आंसर ऐसे भी कर सकते हैं चलिए मैं ऐसे करके दिखा देता हूं इसके नीचे कैसे करेंगे सर हमारा टोटल कितना था सर पचास अजार पहले उसका कितने 100 डिवाइड़ बाइड बाई पच्चेस बटे में 125 करोगे तो क्या आगया ये बढ़ हुआ लोगे भड़े करोगे कर दो देखना करके कर ऐ لएं चाहित यह भी का दो खीक है थीतक है तो बहुत सारे तरीके कर दिया जिसको जो समझ में आता है वह कर सकता ठीक है यानि मुद्दे की बात है सर यहां पर में लेवर बढ़ेगा कितना और टोटल कॉंट्रेक्ट प्राइज बस कुश्चन खदम है और कुश्चन में कोई जानी नहीं है यह कुश्चन में कोई जाननी है तो दो लाग 15,000 है दो लाग 15,000 है प्लस पाच वाजार प्लस पच्चिस हजार प्लस 45,000 है तु 9, francs 290 दे ए चित Pentral गव माइनसे के लाएंटस माइनसक पचास फज़ार माइनस दचाज्चर माइनस पचास्य था श acord 뭐 अ सीजार डू सर प्लस अे असी हजर बाय सर प्लस असी अजार चेक करते जाएगा ठीक है टू सी पील और टू डबलू आईपी रिजर्व बता ही असी अजार आ रहा है अब देखें कितने परसेंट काम कंप्लीट हुआ क्वांटेक्ट कितने का था भाईया पाँचलाग का थाuin 5 लाग का तो परसेंटेज कितना कंप्लीट हुआए सर बग साटिफाइड कितना है दो लाग तो दो लाग age डिभाईड वाईड़ इपांच लाग इंटू में 100 दो लाग डिभाईड़ बयेड़ इंटू में दो इंटू में 5 कर देते हैं, 40%, तो 40% में कौन सा रूल लग गया, सेकिंड वाला, सेकिंड वाला रूल लगा देते हैं, सेकिंड वाला रूल क्या कहता है, CPL is equal to 1 by 3, इंटू में surplus, इंटू में cash received divided by work certified, 1 by 3, surplus कितना था, 80,000, 80,000 का 1 by 3, इंटू में cash received, क्या था हमारा, 2,00, पूरे-पूरे, divided by work certified, अच्छा, तो 2,00, क्यों बता दिया, 1,5,00, और 2,00, ठीक है, तो 80,000, 20,000 आ गया, चलिए यह आ गया, सर्क 20,000, यह 20,000, और यह आ गया 60,000, और आंसर हो जाता है, इस तरीके से, हमारा डन, 80,000, ओनर्स वालों के लिए एक class रह जाता है, प्रोग्राम वालों के लिए यह topic खतम हो जाता है, पूरा जितने भी question है, जो आपको sheet दी जाएगी, अगली class के अंदर, उसमें सारे question डाल के दिये जाएंगे, वो आपके homework में रहेगा, सर, last वाला 25, 25, 125, again बताना, नहीं भाई, नहीं नहीं, अगें बताने वाला नहीं है वो, मैं एक को बताऊँगा, चार confused होंगे, तो आपको जैसे भी, पुराने वाला समझ में आ गया ना, एक method तो बढ़िया है, पुराने वाला एक method समझ में आ गया, वो अच्छा है, जो भी समझ में आ रहा है, हाँ, मैं कुछ बच्चों का job batch का job batch का exam में सवाल नहीं आता हो, theoretical आता है, वो मैं बता दूँआ, job batch होता क्या है, वो theoretical आता है, clear? बच्चे कह रहे हैं, सर ये वाला बता दो, इसके अंदर पता ही क्या करा मैंने, अब पता ही क्या होता है, normally, अगर ये 50,000 है, divide 125 कर दिया, अब आपको जितना percent requirement है, वो रिख सकते हैं, उपर, आपको 25 है, चलो, मैं एक काम करता हूँ, 20, तो फिर तो बच्चा और परिशान हो जाएगा, सर, अब क्या कर दिया, आपने, इंटू में 25 बटे में 100, अब कर लो, अब भी आएगा 2000, जाएगा, तो मैं जितना ज्यादा short करता जाऊँगा, आपके लिए problem create होता जाएगा, और सबसे आसान तरीका मुझे ये लगा, कि आपको जो चीज समझ में आ जाए, और ये short, आप कब कर सकते हो, हम कब सीखेंगे, जितने जबार practice करोगे न, और जितना आप लगाओगे दिमागत उतना, और ये सारी चीज़े जब आप semester 6 में जाओगे, या फिर बच्चा semester 5 में जाता है, ओनर्स वाला, तो management account है, तो वहाँ पर ये सारी चीज़े बड़ी detail में होती है, चर्चा है, तो ये है, इसका मतलब है सर हमारा cost, divide करते equal आ जाता है, जितने percentage चाहिए into करते जाओ, तो हमारा 5% तक तो छोड़ रहा है, मैंने बूला 20% में चाहिए, तो मैंने multiply 20 कर दिया, तो इसका मतलब ये बढ़ा हुआ price आ गया, 5% छोड़ने के बाद, उसका भी कितना दूआ, 25%, तो multiply सीधा कर दिया, 25%, यहाँ वाले में क्या करा, 25 करा, 25 मतलब total increment कितना है, total increment का मैं 5% छोड़ी दूँगा, तो कितना लूँगा 20, तो 20% कर दिया मैंने या, तो वो सोचने का अलग-अलग तरीका है, ठीक है ना? बाई, increment लिखा है, बच्चे पता नहीं क्या कह रहे हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं, बाई, यहाँ पर देखो क्या लिखा है, वहीं लिख देता हूँ, मैं, यहाँ क्या लिखा हुआ है, आप बताएं, बुक में देखके, increment, इसमें, जो increase हुआ हैं 5000, मेरे खला, explanation clause ही लिखा होगा, क्या? Contract explanation, ना? आप वो लिख लेना, कोई बात नहीं है, वो देखके लेना, तो आज की class का, बस मेरा agenda यही था, अगली class के अंदर आपका क्या करवाऊँगा, सिर्फ doubt लूँगा, जो कि हाला कि कुछ questions तो हमने कर लिये हैं, बाकी की question मैं दे दूँगा, doubt practical problem के भी कुछ question दूँगा, उसके बाद यह chapter हमारा खतम हो जाता है, Monday.